मीठे बच्चे तुम्हें टाइम पर अपने घर वापिस जाना है। इसलिए याद की रफ्तार को बढ़ाओ। इस दुखधाम को भूल शान्ती धाम, सुखधाम को याद करो। प्रश्न, कौनसा एक गुहे राज तुम मनुश्यों को सुनाओ, तो उनकी बुध्धी में हलचल मच जाएगी। उन्हें गुहे राज सुनाओ। ज्ञान का गुहे राज कौनसा है। कौनसा है। ज्ञान का पहला पहला गुहे राज। आत्मा इतनी छोटी बिंदी है, उसमें फारेवर पार्ट भरा हुआ है। जो पार्ट बजाती ही रहती है, कभी ठक्ती नहीं है। मोक्ष किसी को मिल नहीं सकता। मनुश्ये बहुत दुख देख कर कहते हैं कि मोक्ष मिले तो अच्छा है। लेकिन अविनाश्य आत्मा एक तरफ कहते हैं मोक्ष मिले, दूसरी तरफ बाबा क्या कहते हैं बच्चे। अविनाश्य आत्मा पार्ट बजाने के बिना रहे नहीं सकती। इस बात को सुनकर उनके अंदर हलचल मच जाएगे। मुख्य सार, जैसे पढ़ाने वाला टीचर विदेही है, उसे देहे का भान नहीं, ऐसे विदेही बनना है। शरीर का भान छोड़ते जाना है, क्रिमनल आई को बदल सिविल आई बनानी है। दूसरा, अपनी बुद्धी को विशाल बनाना है, सजाओं से छूटने के लिए बाप का वा पढ़ाई का रिगार्ड रखना है। बाप का भी और पढ़ाई का भी। कभी भी दुख नहीं देना है, अशान्ती नहीं फेलानी है। वरदान, ब्राहमन जीवन की नैचुरल नेचर द्वारा, पत्थर को भी पानी बनाने वाले, मास्टर प्रेम के सागर भव। जैसे दुनिया वाले कहते हैं, प्यार पत्थर को भी पानी कर देता है, ऐसे आप ब्राहमनों की नैचुरल नेचर, मास्टर प्रेम का सागर है। आपके पास क्या चाहिए? आत्मिक प्यार, प्यार भी कौन सा? आत्मिक प्यार, पर मातम प्यार की ऐसी शक्ती है, जिससे भिन भिन नेचर को परिवर्तन कर सकते हो। जैसे प्यार के सागर ने अपने प्यार स्वरूप को अनादी नेचर से आप बच्चों को अपना बना लिया। ऐसे आप भी कौनो? आप भी मास्टर प्यार के सागर बन विश्व की आत्माओं को सच्चा, निश्वार्थ, आत्मिक प्यार दो, तो उनकी नेचर परिवर्तन हो जाएगी। स्लोगन अपनी विशेष्टाओं को सम्रिती में रख, उन्हें सेवा में लगाओ। तो क्या होगा? उडती कला में उडते रहेंगे। विशेष्टाओं को सम्रिती में लाना माना, ये सब विशेष्टाएं मुझे भगवान का वर्दान है। ये सम्रिती रहे तो अभिमान नहीं आएगा लेकिन उनसे हम अच्छी सेवा कर सकेंगे जब सेवा अच्छी करेंगे तो वर्दान मिलेगा अच्छा अव्यक्ति इशारा आज है अगर कोई आपके सहयोगी भाई वा बेहन परिवार की आत्माई बेसमझी वा बाल हट से अल्पकाल की वस्तू को सदाकाल की प्राप्ति समझ अल्पकाल का मान शान नाम वा अल्पकाल की प्राप्ति की इच्छा रखती है तो दूसरे को मान देकर स्वेम निर्मान बनना यही पर उपकार है ये देना ही सदा के लिए लेना है समझा के यों को होता है हमें नाम मानशाल मिले बाबा कहता है दे दो ये भी पर उपकार है ओम शान्ति